नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग INDIAN POLITY का क्लास डिस्कस कर रहे थे SSC JE और CHSL exams के लिए। तो अभी तक जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए INDIAN POLITY का, तो इसका जो है हमने अलग से प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप लोग सारे वीडियो को देख सकते हैं। और इसके पहले देखिए चार सब्जेक्ट हमने ऑलरेडी फिनिश कर दिए हैं आपके, जैसे कि आपका ECONOMICS का, BIOLOGY का, GEOGRAPHY का और CHEMISTRY का। तो इनका जो है अभी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा सारे प्लेलिस्ट के, और हमने जो है इनका Pdf भी पूरा कंप्लीट प्रोवाइड कर दिया है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप लोग Pdf को बाय कर सकते हैं। आप लोग उसमें जो है सारा कुछ हमने इंक्लूड किया हुआ है जो भी हमने अभी तक पूरा पढ़ा दिए है यूट्यूब के अंदर में। तो आप लोग देखना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। और अभी आपका जैसे पैरेलल में पॉलिटी और साथ में Physics का क्लास चल रहा है, तो इनका भी जो है कुछ दिन में हम फिनिश करा देंगे आपका, और साथ में Pdf भी इनका हम कुछ दिन में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो आज जो है हम लोग LOK SABHA के बारे में देखेंगे हम लोग, जिसको कि बोला जाता है the house of the people. अब इसको देखिए the house of the people इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पे जो है लोगों के द्वारा चुने गए जो सारे जो एमपी रहते हैं तो वो जाके जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, और इसमें जो भी जो भी इसके प्रोसीडिंग्स चलते हैं तो वो जो है सारे के सारे जो मेंबर जो होते हैं तो वो लोगों के द्वारा ही चुने गए प्रतिनिधि होते हैं। तो इसलिए इसको बोला जाता है the house of the people. तो यानी कि ये LOK SABHA, और इसको लोअर हाउस भी बोला जाता है। तो ये सारे टर्म्स है, आप लोग इससे रिलेटेड आप लोग याद रखना। अब देखिए जो LOK SABHA है तो ये इसकी टर्म लिमिट रखी गई है फाइव इयर्स का। फाइव इयर्स का इसलिए क्योंकि देखिए जो LOK SABHA का इलेक्शंस होता है तो वो हर पाँच साल के बाद ये होती है, और जब तक कि इसको एक्सटेंड ना किया जाए, ये इमरजेंसी प्रोविजंस में ये दिया गया है कि एक साल तक इसको जो एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन ऐसे नॉर्मल टीन्योर इसका है फाइव ईयर का, और इसके बीच में जो है इसको डिजोल्यूशन भी किए जा सकते हैं। तो ये सारा कुछ जो है प्रोविजंस दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। तो नॉर्मल इसका जो टर्म है इसका वो फाइव इयर्स का है। और LOK SABHA जो है तो इसको हम लोग हाउस ऑफ द पीपल बोलते ही हम लोग। तो ये जो है इंडियन पार्लियामेंट का ये बाइकैमरल जो पार्लियामेंट है हमारा, जैसे राज्यसभा और LOK SABHA दो हाउस है, तो उसी का ये एक हिस्सा है। तो अब देखिए जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है LOK SABHA का, तो वो जो है अलॉट किया गया है इसका कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा 552। तो ये इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ है। इनिशियली जब 1950 में जब हमने अडॉप्ट किया हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन को, तो उस समय जो है इसके केवल 500 सीट्स थे, लेकिन इसको फिर से इंक्रीज कर दी गई थी। तो अभी देखिए एज पर द आर्टिकल, जो आर्टिकल 81 के द्वारा ये इसमें प्रोविजंस दिया गया है यहाँ पे कि देखिए स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है बहुत सारे, तो इनमें जो मेंबर्स चुने जाते हैं तो वो जो है इंडिया के जितने भी कंस्टिट्यूएंसी है, अब वो कंस्टिट्यूएंसी डिपेंड करता है कि वो किसको बनाए गए थे, पॉपुलेशन के बेसिस पे बनाए जाते हैं इस तरीके से। तो वहाँ से जो है हर एक स्टेट से और जितने भी यूनियन टेरिटरीज है तो सभी से जो है वहाँ पे रखे गए हैं, कंस्टिट्यूएंसी बनाई गई, और हर एक स्टेट से और हर एक यूनियन टेरिटरी से जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में जो एमपी जो है वो चुन के आते हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे 532 जो है तो ये रखा गया है कि इससे ज़्यादा जो है 530 से ज़्यादा से रिप्रेजेंटेटिव नहीं होने चाहिए स्टेट से, और यूनियन टेरिटरी जितने भी हैं तो वहाँ से 20 रखे गए हुए हैं। तो ये प्रोविज़न इनिशियली था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में, जब इसको, जब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये मेंशन आपका किया गया हुआ है। और साथ में दो एंग्लो इंडियंस को नॉमिनेट भी किया जाता है बाय प्रेसिडेंट के द्वारा। तो ये जो देखिए दिया हुआ आपका जो एंग्लो इंडियंस है जो कि दो नॉमिनेट किए जाते थे, तो ये अब जो है प्रोविज़न इसको अब हटा दिया गया है, इसको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा one hundred one hundred fourth जो अमेंडमेंट एक्ट है तो उसके तहत जो है तो जो दोनों एंग्लो इंडियंस नॉमिनेट किया था प्रेसिडेंट के द्वारा, तो इसको जो है हटा दिया गया हुआ है। बट क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा सकता है कि पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोविजंस है तो वो दो एंग्लो इंडियंस को नॉमिनेशन नॉमिनेट करने का भाई प्रेसिडेंट के द्वारा दिया हुआ है। तो इस तरीके से देखिए टोटल आपका मिला जुला के हो गया 530 प्लस 20 यूनियन टेरिटरी से और दो एंग्लो इंडियंस मिला के तो टोटल 552 जो है इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ है लोकसभा की। लेकिन अभी प्रेजेंट के हम सिनेरियो की बात करते हैं तो अभी देखिए मात्र जो है ओनली 545 सीट्स पे ही इलेक्शंस होती है, यानी कि जो इलेक्शंस होते हैं मैक्सिमम स्ट्रेंथ भले आपका 552 दिया हुआ है, लेकिन जो करंट में जो इलेक्शंस होते हैं लोकसभा के अंदर में तो वो 545 अब 545 सीट्स के लिए ही होते हैं, यानी कि इतना ही मेंबर है जो लोकसभा के अंदर में आते हैं। और जिसमें से भी कि 530 जो है ये स्टेट से चुना जाता है और तेरह यूनियन टेरिटरी से और दो जैसे नॉमिनेट किया था प्रेसिडेंट के द्वारा, लेकिन अब जो है ये इसका प्रोविजंस भी हटा दिया गया है इसको कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। तो ये वन फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट पास किया गया था, उसके बाद जो एंग्लो इंडियंस जो है अब नहीं चुने जाएंगे। तो अब देखिए जो पार्लियामेंट है तो इसके अंदर में जो नंबर ऑफ सीट्स है तो वो जो है यहाँ पे फ्रोजन कर दी गया है by the representation of the states and union territories के लिए कि अब देखिए जैसे 543 सीट्स है इसका, यानी कि दो एंग्लो इंडियन छोड़ के जैसे आपका 545 टोटल था यहाँ पे, तो जितने भी चुने जाते हैं यहाँ पे 543 टोटल, तो वो जो है 2006 तक ये यहीं पे रहेगा, इसमें जो कोई भी अब इसमें इंक्रीज या डिक्रीज नहीं किया जाएगा। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद जो है इसको पास किया गया पार्लियामेंट के द्वारा। तो 543 सीट्स के ही इलेक्शंस होंगे लोकसभा के अंदर में, तो ये अप टू 2026 तक। तो ये तो था आपका यहाँ पे जैसे लोकसभा के अंदर में कितने सीट्स और कितने रिप्रेजेंटेटिव्स चुने जाते हैं स्टेट से और यूनियन टेरिटरी से। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे लोकसभा का ड्यूरेशन, यानी कि जो इसका कार्यकाल होता है वो कितने का, कितने कितने सालों का होता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में देखिए दिया हुआ आर्टिकल नंबर 83 में कि जो नॉर्मल टेन्योर होता है लोकसभा का तो वो पाँच साल का दिया हुआ है। पाँच साल तक है कि जब तक मेजोरिटी इंजॉय करती है सरकार तब तक इसका टेन्योर दिया हुआ है। बीच में भी इसको डिजोल्यूशन किया जा सकता है, तो ये प्रेसिडेंट के द्वारा ये की जा सकती है। अब देखिए जैसे जो राज्यसभा है तो आप जानते हैं कि राज्यसभा जो है तो वो एक परमानेंट बॉडी है, वो एक कंटिन्यूइंग चैम्बर है जिसे कि डिजोल्यूशन नहीं किया जाता है। लेकिन जो लोकसभा आपका आती है कंटिन्यूइंग चैम्बर ये नहीं है, इसका नॉर्मल टेन्योर फाइव ईयर का रहती है, यानी कि जब से फर्स्ट मीटिंग हुआ है, जनरल इलेक्शन जब भी होती है तो उसके बाद से फाइव इलेक्शन फाइव ईयर तक ये चलती है लगातार। अब ये जो है देखिए उसके बाद ये ऑटोमेटिकली डिजॉल्व कर जाती है, यानी कि पाँच साल जैसे ही कार्यकाल पूरा होता है तो ऑटोमेटिकली डिजॉल्व हो जाती है वो। उसके बाद फिर से फ्रेश इलेक्शंस कराने होते हैं। लेकिन बीच में अगर प्रेसिडेंट चाहे तो जो है उनके पास ये अथॉरिटी होती है कि वो जो है लोकसभा को टेन्योर से पहले ही डिजॉल्व कर सकते हैं एट एनी टाइम। वो कभी भी इसको डिजॉल्व कर सकता है फाइव ईयर कंप्लीट होने से पहले भी। और ये जो है किसी भी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता है डिजोल्यूशन का प्रेसिडेंट के द्वारा। हाउएवर देखिए जो डिजोल्यूशन जो चलती मतलब प्रेसिडेंट जो करते हैं तो ये प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे और सारे जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, cabinet minister, council of minister के एडवाइस पे ही ये किए जाते हैं ये सारे कुछ। अब देखिए जिस तरीके से राज्यसभा के अंदर में वहाँ पे प्रोसीडिंग्स करने के लिए जो भी मीटिंग्स चलती है तो उसको प्रोसीडिंग्स करने के लिए जैसे वहाँ पे चेयरमैन होते हैं तो उसी तरीके से लोकसभा के अंदर में भी यहाँ पे स्पीकर होते हैं। स्पीकर जो है इनका फंक्शंस होता है कि ये जो है जितने भी प्रोसीडिंग्स चलती है लोकसभा के अंदर में और साथ में जैसे मान लीजिए कि डेकोरम को मेंटेन करने के लिए जो भी रहते हैं तो उन सभी के लिए जो है स्पीकर का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो स्पीकर जो है चुने जाते हैं लोकसभा के लिए। तो स्पीकर जो है तो ये एक चीफ प्रेसाइडिंग ऑफिसर होते हैं लोकसभा का, यानी कि जितने भी मीटिंग्स होते हैं वहाँ उसके अंदर में तो उसके जो उसके जो हेड रहेंगे मतलब उसको जो देख रेख करेंगे उन्हीं के जो रिक्वेस्ट पे सारे मेंबर्स जो रहते हैं वो बोलते हैं, अपना जो भी जो भी उनका प्रोविजंस रहता है तो वो सारे कुछ उन्हीं के ऑर्डर पे ही देते हैं। तो स्पीकर जो है तो ये लोकसभा से ही जो है जितने भी मेंबर्स होते हैं तो उन्हीं के अमोंग्स मेंबर से ही एक को चुना जाता है यहाँ पे। और मेजर मेजरली ये होता है कि जो मेजोरिटी पार्टी होती है यानी कि जो रूलिंग गवर्नमेंट होती है तो उन्हीं उन्हीं के बीच में से ही एक मेंबर्स में से जो है स्पीकर चुने जाते हैं। तो ये आर्टिकल नंबर 93 में मेंशन किया गया है कि there shall be a speaker of the Lok Sabha. और ये जो कि इलेक्ट किए जाते हैं यहाँ पे तो वो जो मेंबर्स होते हैं उसके जो भी लोकसभा के जितने मेंबर्स होते हैं उन्हीं में से ही किसी एक को चुना जाता है यहाँ पे। और इनके पास ये सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि वो जो है डिग्निटी मेंटेन करे लोकसभा का और साथ में जो भी प्रिविलेज है तो उन सभी को ये मेंटेन करके रखे। और साथ में ये भी दिया हुआ है कि मान लीजिए कभी अगर लोकसभा जो है अगर डिजॉल्व कर जाती है तो आप लोग देखते होंगे कि जितने भी मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट के यानी कि जो एमपी होते हैं तो उन सभी का जो सदस्यता जो होती है तो उसी समय खत्म हो जाती है। लेकिन जो लोकसभा का जो स्पीकर होता है तो वो जो है डिजोल्यूशन के बाद भी स्पीकर जो है उनका सीट वैकेंट नहीं होता है, वो अपने ऑफिस में तब भी वो कंटिन्यू हुए रहते हैं जब तक कि कोई नया जो है, जब तक नया इलेक्टेड लोकसभा जो है मीट नहीं करती है तब तक वो सीट उनका वैकेंट नहीं रहता, वो जो है उस पर रह सकता है, वो स्पीकर बने हुए रहते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम देखते हैं स्पीकर का उनका रोल क्या होता है, उनका पावर्स क्या होता है, उनके फंक्शंस क्या होते हैं लोकसभा के अंदर में। तो स्पीकर देखिए ये हेड होते हैं लोकसभा के।
और ये जो है ये गार्जियन होते हैं जितने भी पावर और प्रिविलेजेस जो भी होते हैं मेंबर्स के लिए, जैसे उनको मान लीजिए उनको सदस्यता को रद्द करना होता है और या तो फिर जो है किसी को सस्पेंड करना होता है, तो ये सारा पावर होता है, पावर होता है स्पीकर के पास में। अब मान लीजिए कभी भी कोई भी, जैसे अगर मान लीजिए कि अगर मीटिंग चलती है, बीच में कोई अगर हल्ला या शोर मचाता है, कुछ भी करता है, तो उनको जो है सदस्यता उनके कुछ दिन के लिए या फिर कुछ टाइम के लिए रद्द करने का भी पावर होता है स्पीकर के पास। वो जो है उनको बाहर भी कर सकते हैं हाउस से। तो ये स्पीकर के पास ये पावर्स होती हैं। और इसके साथ साथ में जैसे मान लीजिए लोकसभा के अंदर में बहुत सारे ऐसे कमिटीज़ होते हैं तो उन सभी का ये हेड होते हैं और भी बहुत सारे चीज़ होते हैं। तो ये हम लोग आगे करके देखेंगे कि जितने भी कमिटीज़ इंपॉर्टेंट होते हैं वहाँ पे। तो स्पीकर के पास देखिए, इनके पास बहुत सारे पावर और ड्यूटी होते हैं इनके, जैसे कि ये जो है ऑर्डर और डेकोरम जो रहता है हाउस का, तो वो जो भी कंडक्ट होते हैं उसके बिजनेस, तो उन सभी को ये मेंटेन करके रखते हैं। और साथ में जो भी प्रोसीडिंग्स होती है लोकसभा के अंदर में तो उसके रेगुलेट करते हैं। और साथ साथ में जो है ये हाउस को एडजर्न कर देते हैं, एडजर्न करते हैं या फिर सस्पेंड कर सकते हैं मीटिंग का, अगर मान लीजिए कि एक कोरम नहीं बन पाता है, अगर कोरम नहीं हो पाता है। अब यहाँ पे देखिए जो टर्म कोरम आपको दिया हुआ है, तो ये होता है कि minimum number of members required for for the proceedings आगे बढ़ाने के लिए। यानी कि जो लोकसभा के अंदर में अब देखिए एक रहता है कोरम रहता है यहाँ पे कि एटलीस्ट इतना नंबर ऑफ मेंबर प्रेजेंट होने चाहिए, और अगर उससे कम अगर रहते हैं तो जो है मीटिंग्स वहाँ पे नहीं होती है, यानी कि जो है प्रोसीडिंग्स नहीं चलेगा हाउस के अंदर में। तो ये जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंटेन दिया गया आपका वहाँ पे, तो ये दस परसेंट दिया हुआ है यहाँ पे, यानी कि एटलीस्ट जो है जितने भी मेंबर्स है पार्लियामेंट के अंदर में तो एटलीस्ट टेन परसेंट होने चाहिए। तो ये मिनिमम स्ट्रेंथ है, तभी जो है हाउस को प्रोसीडिंग किया जा सकता है, अदरवाइज जो है हाउस को एडजर्न किया जा सकता है उस दिन के लिए। तो ये स्पीकर के पास ये पावर होती है। और इसके साथ साथ में इनके पास ये पावर होती है कि जैसे किसी भी बिल को वो मनी बिल है कि नहीं है, तो ये डिसाइड करने का जो पावर होता है तो ये स्पीकर के पास होती है। तो ये मनी बिल कौन डिसाइड करता है कि वो जैसे कोई भी बिल अगर मनी बिल है कि नहीं है, तो ये स्पीकर के पास ये पावर होती है। तो ये आप लोग याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। अब देखिए स्पीकर का ओथ कौन दिलाता है, तो इससे भी आपको क्वेश्चन जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में कोई भी ऐसा प्रोसीजर मेंशन नहीं किया गया है यहाँ पे कि वो जो है ओथ का जो स्वेयरिंग होगा उनका तो किस तरीके से होगा, तो इसका कोई प्रोविजन नहीं दिया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। और एक साथ साथ में देखिए लोकसभा के अंदर में एक लीडर ऑफ अपोजिशन भी चुना जाता है यहाँ पे। अब देखिए जो लार्जेस्ट जो पार्टी होती है तो वो तो मेजोरिटी में होती है, यानी कि वो गवर्नमेंट फॉर्म करेगी, लेकिन इसके अलावे भी जो रूलिंग पार्टी के अलावे भी कोई अगर एटलीस्ट मतलब कि जो और दूसरी पार्टी है जिसके पास जो है वन टेंथ स्ट्रेंथ का जितने भी लोकसभा के अंदर में सीट्स होती है तो उसका वन टेंथ स्ट्रेंथ अगर उनके पास है तो उनके पास जो रहती है अपोजिशन पार्टी का उनको बुलाता है, और साथ में उन्हीं के पास एक कुर्सी मिलती है, मतलब उनके पास एक पोस्ट मिलती है अपोजिशन पार्टी का, तो उसमें से एक लीडर चुने जाते हैं कि लीडर ऑफ अपोजिशन पार्टी। तो वो दिया जाता है कि जो मेजोरिटी पार्टी है मतलब जो रूलिंग पार्टी है उसको छोड़ के जो विपक्ष में जितने भी जितने भी मेंबर्स होते हैं, जितने भी पार्टियां होती हैं, तो उनमें से किसी एक के पास जो है वन टेंथ होना चाहिए जितने भी स्ट्रेंथ है लोकसभा का।
तो अब जैसे कि अभी मान लीजिए कि अभी जैसे रूलिंग पार्टी एनडीए है और इसके बाद सेकंड मान लीजिए कि जो मतलब कि जितने भी बाकी पार्टी होंगे तो वो सारे अपोजिशंस में होंगे। तो अपोजिशन से मान लीजिए कांग्रेस के पास अगर जो है वन टेंथ सीट अगर रहती है तो उनके पास ही मिल सकती है। लेकिन जो है इस बार का इलेक्शन हुआ था या फिर जो इसके पिछले बार का भी जो लोकसभा की इलेक्शन हुई थी तो उस समय जो है अपोजिशन के लिए वन टेंथ की सीट जो है किसी के पास भी नहीं थी, किसी भी जो अपोजिशन पार्टी तो किसी के पास भी नहीं ये हो पाई थी। तो इसलिए जो है इस पर सीट्स वैकेंट रखा गया था लीडर ऑफ अपोजिशन के लिए। लेकिन फिर भी जो है ये स्पीकर के पास ही होता है कि वो जो है किसी एक को चुन सकते हैं अपोजिशन के लिए, अपोजिशन पार्टी के लिए, लीडर के लिए। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में डिप्टी स्पीकर का भी जो है प्रोविजंस दिया गया हुआ है। एट एनी टाइम जो है कभी भी अगर मान लीजिए स्पीकर का पोस्ट अगर वैकेंट रहता है या फिर जो है किसी कारणवश नहीं पाते हैं लोकसभा के अंदर में, तो वहाँ पे डिप्टी स्पीकर जो है उनके उसके बेंच में जो है सारे ड्यूटी परफॉर्म करेंगे। तो इसीलिए डिप्टी स्पीकर का भी जो है यहाँ पे इलेक्ट किए जाते हैं। तो डिप्टी स्पीकर जो है तो ये भी जो है जितने भी मेंबर्स होते हैं लोकसभा के अंदर में तो उन्हीं में से किसी एक को चुना जाता है। जैसे कि स्पीकर का चुनाव होता है किसी एक मेंबर को बनाया जाता है जितने मेंबर्स होते हैं लोकसभा के अंदर में। तो ड्यूटी जो रहता है इनका जो भी रहेंगे डिप्टी स्पीकर जो भी इनका इलेक्ट किया जाता है तो वो सारा का सारा जो ड्यूटी वो परफॉर्म करेंगे स्पीकर का ही, जब उनका सीट वैकेंट रहती है तो। और ये जो है अपना ऑफिस पे ये पूरे तरीके से बने रहेंगे जब तक लोकसभा का जो है पूरा ड्यूरेशन चलती है, यानी कि एक कार्यकाल जब तक समाप्त न हो जाए तो तब तक जो है डिप्टी स्पीकर अपने पद पे बने रहते हैं, जैसे कि स्पीकर रहते हैं। और इनका मेन फंक्शन होता है या ड्यूटी होता है कि स्पीकर के एब्सेंट में ये सारे ड्यूटी को परफॉर्म करेंगे। अब देखिए इसके साथ साथ में एक प्रोटेम स्पीकर का भी जो है प्रोविजंस दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। तो स्पीकर अब देखिए जैसे कोई भी लोकसभा का इलेक्शंस होता है, अगर उनका सीट जैसे वैकेंट हो जाता है लोकसभा के बाद, फिर जो उसके बाद न्यूली जो इलेक्टेड लोकसभा के मेंबर जितने भी आते हैं वहाँ पे, तो उनका काम होता है यहाँ पे कि जितने भी मेंबर्स होते हैं तो उन उनके जो भी ड्यूटी होते हैं तो उनको ओथ दिलाना, जितने भी नए मेंबर्स होते हैं तो इन सभी का जो है काम होता है। और ये स्पीकर की तरह ये बिहेव करते हैं कि जब तक कोई नया स्पीकर नहीं चुना जाता है तो उस समय प्रोटेम स्पीकर ये सारी चीज़ जो है संभालेंगे। तो ये इनका होता है कि जब भी कोई नया जो लोकसभा का इलेक्शन होती है और उसके बाद सारे मेंबर जब पार्लियामेंट के अंदर में आते हैं तो उस समय प्रोटेम स्पीकर का चुनाव होती है। तो देखिए ये प्रेसिडेंट के पास ये पावर होती है कि ये जो है अपॉइंट करते हैं एक मेंबर को, मतलब मेंबर जो भी होते हैं लोकसभा के अंदर में, तो उन्हीं में से जो है किसी एक को प्रोटेम स्पीकर का ये चुनाव करेंगे प्रेसिडेंट। और यूजुअली देखिए जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर होता है लोकसभा के अंदर में, तो उन्हीं को चुना जाता है प्रोटेम स्पीकर का। और इनको कौन शपथ दिलाते हैं या कौन इलेक्ट करते हैं, तो ये प्रेसिडेंट करते हैं। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। स्पीकर या फिर जो डिप्टी स्पीकर है तो ये इनका जैसे कि इलेक्ट करने का जो काम रहता है वो प्रेसिडेंट का नहीं होता है, लेकिन प्रोटेम स्पीकर का जैसे इनको इलेक्ट करने का जो ड्यूटी होता है तो ये प्रेसिडेंट के पास ही पावर होती है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। और साथ में जो ओथ जो एडमिनिस्टर करते हैं तो प्रेसिडेंट के द्वारा ही की जाती है।
प्रोटेम स्पीकर का। और इनके पास जो प्रोटेम स्पीकर होते हैं तो इनके पास वो सारे पावर होते हैं जो कि एक स्पीकर के पास होती है। तो ये सारे का सारा जो है ये जो अपना जो भी ड्यूटी होती है स्पीकर का वो अपना संभालते हैं ये पूरे तरीके से। और ये जो है जैसे ही मान लीजिए फर्स्ट सिटिंग होती है न्यूली इलेक्टेड लोकसभा का, तो वो जो है उस समय ये प्रिसाइड करेंगे, जैसे स्पीकर करते हैं उन सारी ड्यूटी रहते हैं, तो ये सबसे पहली बार जो है यही प्रिसाइड करेंगे उस मीटिंग को। और इनका जो मेन ड्यूटी होता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि जितने भी न्यू मेंबर्स आते हैं लोकसभा के अंदर में आफ्टर फ्रेश इलेक्शंस, तो उन सभी को जो है ओथ दिलाने का काम होता है इनका। और साथ में ये जो है स्पीकर की तरह काम करेंगे जब तक कि नया जो है स्पीकर इलेक्ट नहीं हो जाता है लोकसभा के द्वारा। अब यहाँ पे देखिए जितने भी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के अंदर में लोकसभा की जितने भी सीट्स हैं दिए गए हैं आपका यहाँ पे लिस्ट में, तो आप लोग इन सभी को एक बार ज़रूर देख लेना, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन आपके कभी कभार पूछ लिए जाते हैं कि नंबर ऑफ जो लोकसभा सीट है सो एंड सो स्टेट में कितनी है, तो इनसे आपके क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरीके से देखिए लिस्ट आपका दिया हुआ है, जैसे कि आंध्र प्रदेश की हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो है लोकसभा की सीट है टोटल 25 है, तो यहाँ से 25 जो है मेंबर यानी कि जो एम पीज है वो चुन के आते हैं। उसी तरीके से अरुणाचल प्रदेश से दो है यहाँ पे, असम में 14 सीट्स है, बिहार में देखिए 39 है, छत्तीसगढ़ में 11 है, गोवा में दो न, दो सीट्स है यहाँ पे, गुजरात में 26 है, हरियाणा में 10 है, हिमाचल प्रदेश में 4 है, झारखंड से 14 आपका दिया हुआ यहाँ पे है। फिर कर्नाटक में देखिए 28 सीट्स है लोकसभा का, फिर इसका केरल में देखिए 20 है, मध्य प्रदेश में 29 है, महाराष्ट्र में 48 है। फिर इसके बाद देखिए मणिपुर में दो सीट है, मेघालय में भी दो सीट है, उसके बाद फिर मिजोरम, नागालैंड यहाँ पे एक एक सीट है। उसके बाद फिर देखिए उड़ीसा में 21 सीट्स है लोकसभा की, पंजाब में 13 सीट्स है, राजस्थान में 25 है, सिक्किम में एक सीट है यहाँ पे। उसके बाद तमिलनाडु में देखिए 39 सीट्स है, तेलंगाना में 17 है, त्रिपुरा में दो है और उत्तर प्रदेश में 80 सीट्स है लोकसभा की, जो कि ये सबसे मैक्सिमम है। तो उत्तर प्रदेश आपका जो राज्यसभा के राज्यसभा के लिए भी और लोकसभा के लिए भी, तो दोनों में जो है इनके नंबर ऑफ सीट जो है सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश से ही आते हैं मेंबर, यहीं पे है इसका। फिर उसके बाद उत्तराखंड में देखिए यहाँ पे पाँच है, वेस्ट बंगाल में फोर्टी टू है और फिर इसके बाद अंडमान और निकोबार आइलैंड में एक है, उसका चंडीगढ़ में भी एक सीट है। फिर इसके बाद दादरा नगर हवेली और दमन एंड दीव, तो यहाँ पे दो है इसकी। फिर जम्मू कश्मीर से पाँच है, उसके बाद लद्दाख, लक्षद्वीप, एनसीटी दिल्ली का और पुडुचेरी का, तो यहाँ पे जो है एक एक सीट्स है यहाँ पे देखिए लोकसभा का। और सॉरी यहाँ पे दिल्ली का सेवन आपका यहाँ पे, तो ये आप लोग कंफ्यूज नहीं होना इसमें। फिर उसका पुडुचेरी में एक है और इस तरीके से टोटल मिला जुला के आपका है तो फाइव फोर्टी थ्री सीट्स पे जो है इलेक्शंस होती है, यानी कि 543 मेंबर जो है वो स्टेट्स और डिफरेंट स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी से चुन के आते हैं। और दो जैसे कि आपका एंग्लो इंडियंस रहते हैं जो कि प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट की जाती हैं, तो अब जो है एंग्लो इंडियंस का भी जो प्रोविजन है इसको हटा दिया गया हुआ है। तो इस तरीके से टोटल 543 अब रह गए हैं।
तो सबसे मैक्सिमम जो आपका है इसमें से तो वो कहाँ से आपका है, तो उत्तर प्रदेश से चुन के आते हैं, जो कि आपका 80 है। तो ये आप लोग याद रखना। और उसके बाद फिर दूसरे नंबर पर आपका है महाराष्ट्र, जो कि 48 सीट्स यहाँ पे है लोकसभा की। तो आप लोग ये इनको याद रखना। अब इसमें से भी देखिए एसटी और एससी के लिए भी जो सीट्स रिजर्व किए गए हैं। तो टोटल इसमें से जितना भी आपका 543 मेंबर जो आते हैं चुन के, तो इसमें से जो है 84 नंबर ऑफ सीट्स आती है एससी, एससी के लिए ये रिजर्व है और एसटी के लिए टोटल 47 है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये आप लोग याद रखना। 47 एसटी के लिए हो गया और 84 जो होती है एससी के लिए है। और उत्तर प्रदेश के पास जो है तो यहाँ पे सबसे largest number of Lok Sabha seats है। फिर इसके बाद फिर महाराष्ट्र के पास है 48 नंबर के। अब देखिए कभी कभार जो है आपसे स्पीकर से स्पीकर कौन कौन बने हुए हैं अभी तक, तो इनसे भी कभी कभार क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है, तो आप लोग जो है इसको भी याद कर लेना, एक बार आप लोग देख लेना। सारा कुछ याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन आप लोग जो इस फर्स्ट स्पीकर कौन थे और करंट में कौन है, एटलीस्ट इतना तो आप लोग जरूर याद रखना। तो पहला देखिए जो स्पीकर थे बने हुए थे तो वो थे जी वी मावलंकर, तो ये इंडिया के पहले स्पीकर थे। फिर उसके बाद लिस्ट में आपका दिया हुआ है कि एम ए अयंगार, और उसके बाद सरदार हुकम सिंह है, फिर उसके बाद नीलम संजीवा रेड्डी है, फिर गुरदयाल सिंह ढिल्लन है, फिर बालीराम भगत है, नीलम संजीवा रेड्डी है, के एस हेगड़े है, बलराम जाखड़ है, और उसके बाद फिर रवि राय है, फिर उसके बाद देखिए शिवराज पाटिल है, पी एस संगमा है, जी एम सी बालयोगी है, मनोहर जोशी है, सोमनाथ चटर्जी, और उसके बाद फिर है फिफ्टीन नंबर पे थे मीरा कुमार थी। तो ये जो है सबसे फर्स्ट थी ये फीमेल मतलब कि जो स्पीकर अपॉइंट हुए थे। तो ये आप लोग याद रखना, इनसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि फर्स्ट वुमेन स्पीकर कौन थी ये लोकसभा का, तो वो जो है मीरा कुमार है। फिर उसके बाद सेकेंड नंबर पे फिर से एक जैसे वीमेन कैंडिडेट थी, मतलब कि जो स्पीकर बनी थी, तो वह सुमित्रा महाजन है। और करंट में अभी ओम बिरला है जो कि सेवनटीन नंबर के स्पीकर हैं अभी। अब यहाँ पे देखिए जैसे कोई भी इलेक्शन लड़ता है लोकसभा के लिए तो उसके पास क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो ये भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में मेंशन किया गया। तो पहला आपका देखिए दिया हुआ है कि he should be citizen of India, तो ये तो सबसे पहला कंपलसरी है ही कि वो इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। फिर दूसरा आपका दिया हुआ है कि he should not be less than 25 years of age, तो यहाँ पे लेस देन 25 दिया हुआ है, तो इसका मतलब है कि इक्वल टू 25 अगर किसी का एज है तो वो भी जो है लोकसभा के लिए इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है। फिर उसका अगला देखिए दिया हुआ है कि he should be a registered voter in any of the parliamentary constituency in India. अब इसमें देखिए आपका दिया हुआ है कि जो कोई भी अगर पार्टिसिपेट करना चाहता है लोकसभा का इलेक्शंस के लिए तो वो जो है रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए। पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी इंडिया के अंदर में जहाँ जहाँ भी दिए हुए हैं तो कहीं से भी वो कर सकता है, कहीं से भी वो इलेक्शन लड़ सकता है यहाँ पे। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में दिया हुआ है, ऐसा नहीं है कि जो स्टेट से आप बिलोंग करते हैं आपको वहीं से ही रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए। क्योंकि देखिए जब इलेक्शन का, जब लोकसभा के इलेक्शन होती है आप देखते होंगे कि बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं कि जो, जो कैंडिडेट बनते हैं लोकसभा के लिए तो वो जो है दो जगह से इलेक्शंस लड़ते हैं। जैसे कि आप एग्जांपल ही ले लीजिए नरेंद्र मोदी जी का, तो वो जैसे पहले इलेक्शंस हुई थी, इससे पहले वाले में 2014 का जब इलेक्शन हुआ था उसके पहले वाले में तो, तो उस समय जो है एक वो गुजरात से भी लड़े थे और एक यूपी से भी। यूपी मतलब कि जो बनारस है इनकी लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी है, तो दो जगह से जो है इन्होंने इलेक्शन लड़ा, दोनों जगह से इन्होंने जीता था। तो ये जो है इंडिया में मतलब कि कहीं से भी वो रजिस्टर वोटर हो सकते हैं और जाके वहाँ पे वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो ये चीज़ दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। हालांकि जो मेंबर रहेगी उनकी सदस्यता जो रहती है कहीं एक ही जगह का रहेगा। और अगला आपका दिया हुआ इसमें कि he should not hold any office of profit, तो वो जो है कोई भी ऑफिस नहीं एक्वायर होना चाहिए। मतलब जब वो इलेक्शन लड़ रहे होंगे तो उस समय जो है कोई भी अगर मान लीजिए गवर्नमेंट सर्विस में हो तो उनको पहले वहाँ से रेजिग्नेशन देना होगा, उसके बाद जो है लोकसभा का इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये सारे कुछ जो है इंपॉर्टेंट मतलब कि जो qualifications दिए गए हैं लोकसभा के लिए। तो मिनिमम जो एज है यहाँ पे जो रखा गया आपका यहाँ पे तो वह है ट्वेंटी फाइव ईयर्स है। फिर उसके बाद देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है तो ये इसके अंदर में ये प्रोविजंस दिया है यहाँ पे कि जैसे मनी बिल जो है आपका, तो ये केवल ओरिजिनेट होता है लोकसभा के अंदर में ही, और ये जो है राज्यसभा के अंदर में इंट्रोड्यूस नहीं की जाती है। तो मनी बिल कहाँ पे इंट्रोड्यूस की जाती है, तो वो ओनली एंड ओनली लोकसभा के अंदर में की जाती है। राज्यसभा के पास कोई अधिकार नहीं होता है कि इस बिल को रिजेक्ट करे या फिर जो है वो उसके ऊपर में होल्ड करके रखे, कुछ भी करके रखे रहे। मनी बिल जो है ये पास करने का यह रहता है तो ये केवल लोकसभा के पास ही रहती है। अगर राज्यसभा मनी बिल को रिजेक्ट भी कर देती है तब भी जो है उसको पास मान लिया जाता है, वो बस रिकमेंडेशन दे सकता है राज्यसभा। तो ये मेंशन किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। अब यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट स्पीकर थे इंडिया के तो वो थे जी वी मावलंकर, जो कि 1952 से लेकर 1956 तक ये पीरियड तक ये बने हुए थे। और अभी करंट की हम बात करते हैं स्पीकर कौन है अभी, तो ओम बिरला है। तो ये 19 जून 2019 से पोस्ट पे ये बने हुए हैं। तो ये सारा जो है टॉप लिस्ट जो है आप लोग याद रखना। अब भाई हम लोग क्वेश्चंस करते हैं इनसे रिलेटेड जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम पूछे गए थे। तो क्वेश्चन देखिए कि according to Indian constitution who decides the salary of the member of the parliament. तो जो सैलरी होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो भी चुन के आते हैं यहाँ पे, तो उनके सैलरी को कौन डिसाइड करता है अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन। तो देखिए ये पूरा अधिकार होता है पार्लियामेंट के पास होती है कि उनका जैसे सैलरी कितना होना चाहिए और उनको अगर कट करना हो या फिर इंक्रीज करना हो, तो ये सारा का सारा प्रोविजन तो ये पार्लियामेंट के पास ये पावर होती है डिसाइड करने का। तो राइट आंसर ऑप्शन बी आपका हो जाएगा इसका। फिर अगला देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि who among the following was never the Lok Sabha speaker. तो आपको जो है इसमें से बताना है कि कौन जो है स्पीकर कभी नहीं बने थे। तो लिस्ट जो मैंने आपको दिया था तो उसमें आपने देखा था कि जैसे मीरा कुमार आपका दिया ऑप्शन में, तो ये भी जो है ये बनी हुई थी, ये फर्स्ट वुमेन फीमेल स्पीकर थी ये। तो उसके बाद फिर अगला देखिए दिया हुआ है बलराम जाखड़, तो ये भी बने हुए थे। जीएमसी बालयोगी ये भी स्पीकर थे। और ऑप्शन सी जो दिया हुआ चंद्रशेखर, तो ये जो है स्पीकर का पोस्ट जो है स्पीकर के पोस्ट पे ये नहीं थे। तो राइट आंसर ऑप्शन आपका सी है इसका हो जाएगा। तो आप लोग जो है लिस्ट को जरूर याद रखना, वो चाहे आपका प्रेसिडेंट का हो, प्राइम मिनिस्टर का हो या फिर जो वाइस प्रेसिडेंट का हो और स्पीकर का हो, तो इनसे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उनका आपको जो है याद करना होगा।
फिर अगला देखिए दिया हुआ है who among the following decides whether a particular bill is a money bill or not. तो देखिए कोई भी बिल मनी बिल है कि नहीं है तो ये डिसाइड करने का जो पावर होता है तो वो पूरे तरीके से स्पीकर के पास होती है, यानी कि जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं उनके पास से पावर होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी आपका हो जाएगा, that is the Lok Sabha speaker. Next question देखिए कि which of the following statement is not correct. तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है आपको वो बताना है। तो ऑप्शन में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि Lok Sabha is called the first house. तो लोकसभा को क्या हम लोग फर्स्ट हाउस बोलते हैं? तो देखिए फर्स्ट हाउस या सेकेंड हाउस ये जो टर्म है तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये कहीं भी मेंशन नहीं किया गया हुआ है। तो ये फर्स्ट हाउस हम लोग जनरली हम लोग कोई बोल देते हैं ऐसे ही कि मान लीजिए कोई बिल है अगर वो लोकसभा के अंदर में ओरिजिनेट हुआ फिर जो है वो सेकेंड हाउस में जाएगा, यानी कि जो राज्यसभा है। तो इस तरीके से हम बोल देते हैं कि वो फर्स्ट हाउस में ओरिजिनेट हुआ अब सेकंड हाउस में जाएगा, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये कहीं भी मेंशन नहीं किया गया कि फर्स्ट हाउस लोकसभा है या सेकंड हाउस है। तो यही जो स्टेटमेंट आपका इसमें करेक्ट नहीं दिया हुआ है आपका, तो इसलिए ऑप्शन ए आपका हो जाएगा। हालांकि ऑप्शन और भी आप देख लीजिए यहाँ पे जैसे दिया हुआ है कि Rajya Sabha is called is the upper house of the parliament. तो देखिए राज्यसभा को अपर हाउस भी बोला जाता है इसको, तो ये आपका ऑप्शन सही दिया हुआ है। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि Lok Sabha is a temporary house. तो लोकसभा तो एक टेम्पररी हाउस है, तो ये भी ऑप्शन आपका सही है क्योंकि ये जो है डिजोल्यूशन हो जाती है इसके आफ्टर फाइव ईयर। फिर उसके बाद अगला देखिए कि Rajya Sabha is a permanent house. तो राज्यसभा जो है तो ये परमानेंट हाउस है, ये कभी भी डिजोल्यूशन इसका नहीं होता है, तो ये कंटिन्यू चैम्बर है। तो ये सारे स्टेटमेंट आपका सही दिया हुआ है, लेकिन केवल ऑप्शन ए जो आपका दिया हुआ है ये गलत आपका दिया हुआ है। कोई भी फर्स्ट हाउस या सेकंड हाउस ये प्रोविजंस नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि the speaker of the Lok Sabha has to address his her letter of resignation to. तो जो स्पीकर होते हैं लोकसभा के, तो वो जो है अपना रेजिग्नेशन अगर देना होता है तो वो किसको देते हैं? तो देखिए जो डिप्टी स्पीकर जो होते हैं लोकसभा के, तो वो उनको सौंप सकते हैं अपना रेजिग्नेशन लेटर। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी इसका हो जाएगा, that is deputy speaker of the Lok Sabha. ये प्रेसिडेंट को जो है अपना रेजिग्नेशन जो है नहीं सौंपते हैं, तो ये आप लोग ध्यान रखना। फिर अगला देखिए कि which of the following is the power of the Lok Sabha. तो लोकसभा के पास पावर ये कौन सी होती है इनमें से गिवन। तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है कि amend the constitution, can give the union parliament power to make laws on the matter included in the state list, और consider and approve the non money bills and suggest the amendment to the money bill. तो देखिए ये एक्सक्लूसिव पावर होती है लोकसभा के पास कि वो जो है किसी भी बिल को अप्रूव करती है कि वो जो है मनी बिल है कि नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन आपका सी इसका हो जाएगा। तो ये एक्सक्लूसिव पावर है जो कि लोकसभा के पास ही अवेलेबल है। हालांकि देखिए अमेंड करने का भी ये पावर होती है, लेकिन अकेला इसके पास नहीं होती है, राज्यसभा के पास भी दोनों मिलेंगे तभी होगा। लेकिन जो मनी बिल डिसाइड करने का पावर होता है, जैसे वो मनी बिल है कि नहीं है, तो ये केवल केवल लोकसभा के पास होती है। तो यही आपका राइट आंसर आपका दिया हुआ है इसमें। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और इसी तरीके से जो आगे हम लोग क्लास कंटिन्यू रखेंगे INDIAN POLITY का। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।